नमस्कार लर्नर्स, NIOS के स्टूडियो में आपका स्वागत है। मैं डॉक्टर विनोद कुमार सिंह। आज हम लोग पाठ्यक्रम कोड 504 के अंतर्गत प्राथमिक स्तर पर गणित अधिगम में परिमेय संख्याओं पर संक्रियाएं विषय पर बातचीत करेंगे आपके साथ। जो है परिमेय संख्याओं के विषय में पिछले लेक्चर्स में आपने विस्तार से अध्ययन किया होगा। परिमेय संख्याएं कैसे लिखी जाती हैं, परिमेय संख्याएं के क्या-क्या रूप हैं, जो है परिमेय संख्याओं को संख्या रेखा पर कैसे निरूपित किया जाता है, उसके आगे परिमेय संख्याओं के साथ संक्रियाओं का क्या संबंध है। जो है जैसा कि आप सभी जानते हैं कि कुल चार मुख्य संक्रियाएं होती हैं, जोड़, घटाना, गुणा एवं भाग। आज हम लोग इन्हीं मूल संक्रियाओं का परिमेय संख्याओं के संदर्भ में अध्ययन करेंगे। परिमेय संख्याओं के चारों संक्रियाओं में से पहली संक्रिया है योग की संक्रिया। जो है योग की संक्रिया पर हम लोग बातचीत करेंगे। जैसा कि आपने देखा कि चार संक्रियाएं हैं। पहली संक्रिया जो है योग की है, दूसरी संक्रिया व्यवकलन कहते हैं घटाना, तीसरी संख्या जो है गुणा और चौथी संक्रिया है भाग। जो है इन चारों संक्रियाओं का परिमेय संख्याओं के साथ किस तरीके से संबंध है और उसमें कौन-कौन से प्रगुण आते हैं, उस पर हम एक एक करके बातचीत करेंगे। जो है पहली जो संक्रिया है योग की संक्रिया, तो परिमेय संख्याओं के योग के प्रगुण को तीन भागों में देखते हुए हम अध्ययन करेंगे। पहला प्रगुण जो है संवरक प्रगुण जो है, पहले प्रगुण का नाम है संवरक प्रगुण जो है समवरक, अंग्रेजी में इसको क्लोजर प्रॉपर्टी के नाम से जानते हैं। जो है इसके लिए दो परिमेय संख्याएं लेते हैं। जो है कोई भी दो परिमेय संख्या ले लेते हैं, जैसे दो बटे तीन और योग करेंगे जो है एक बटे तीन। जो है दो परिमेय संख्याएं हैं, पहली परिमेय संख्या दो बटे तीन, दूसरी परिमेय संख्या एक बटे तीन। इन दोनों को योग के माध्यम से, जोड़ के माध्यम से हम मिलाने का प्रयास कर रहे हैं। जैसा कि हम योग संक्रिया पर बात कर रहे हैं, योग संक्रिया में भी एक ऐसा नियम निकलने जा रहा है कि आखिरकार इसके जोड़ने के बाद हम देखते हैं क्या मान आ रहा है। नीचे तीन हो जाएगा, दो धन एक बराबर तीन बटे तीन बराबर एक बटे एक कर सकते हैं।
आपने देखा कि शुरू में जो है दो बटे तीन परिमेय संख्या है, दूसरी संख्या भी परिमेय संख्या है, दोनों का योग करने के बाद जो उत्तर प्राप्त हो रहा है एक बटे एक, यह भी एक परिमेय संख्या है। अर्थात दो परिमेय संख्याओं को जब हम योग के माध्यम से मिलाते हैं, सम्मिलित करते हैं और जो प्राप्त परिणाम होता है वह एक बटे एक आ रहा, वह भी परिमेय संख्या है। ये दोनों परिमेय संख्याएं हैं यह है, और यहाँ पर एक बटे एक जो आ रहा है ये भी परिमेय संख्या है। कहने का मतलब दोनों का क्लास, दोनों की कैटेगरी एक ही है। तो इस व्यवस्था को, इस गुण को, इस प्रगुण को, इस प्रॉपर्टी को हम कहते हैं संवरक प्रगुण, क्लोजर प्रॉपर्टी। इसके लिए और भी मूर्त उदाहरण ले सकते हैं। किन्हीं भी दो वस्तुओं को मिलाने के बाद आखिर का जो वस्तु आती है, जो उत्पाद होता है, वह उसका स्वभाव क्या पहले के स्वभाव के पास ही है, उसी के पास है, लेकिन दोनों के बीच हम योग की प्रक्रिया करते हैं। यह ऐसे उदाहरण और भी कक्षाओं में निश्चित कर सकते हैं, दिखा सकते हैं कि दो विभिन्न परिमेय संख्याओं को मिलाने के बाद जो संख्या प्राप्त हो रही है, क्या उसमें परिमेय का गुण आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर ऐसा आता है तो इस क्रिया को अपनी कक्षा में अन्य बच्चों के सहयोग से कराएं, उनको अलग से करने का अवसर दें और इसको सामान्यीकृत करें। यह है कि पहला उदाहरण, दूसरा उदाहरण, तीसरा उदाहरण। यहाँ पर आपने देखा कि मैंने एक उदाहरण के माध्यम से इसको ऐसे कराया है। ऐसे दूसरे उदाहरण ले सकते हैं। यह दो परिमेय संख्याओं को जुड़वाएं, जोड़ने के बाद जो उत्तर प्राप्त हो रहा है वो भी उदाहरण उत्तर परिमेय संख्या है कि नहीं, तीसरा उदाहरण, चौथा उदाहरण, और इन उदाहरणों के माध्यम से एक आगमन आएगा, इंडक्शन होगा, और ये हम नियम निकालेंगे कि क्या इन परिमेय संख्याओं को दो बटे तीन को अगर हम P के फॉर्म में, P बटे Q के फॉर्म में लिखें और दूसरी संख्याएं जो आ रही उनको R बटे एस के फॉर्म में लिखें यह, और जो प्राप्त संख्या आ रही है वह जो है P बटे Q plus R बटे एस जो है, यह भी एक परिमेय संख्या है, तो इसको कहेंगे यहाँ पर संवरक प्रगुण जो है हो रहा है। अतः हम इस निष्कर्ष पर जा सकते हैं कि परिमेय संख्याओं में योग की संक्रिया संवरक प्रगुण को संतुष्ट करती है। जो है दो परिमेय संख्याओं को योग करने के बाद जो संख्या आ रही है वह भी परिमेय संख्या है, अर्थात संवरक प्रक्रिया या क्लोजर प्रॉपर्टी हमारा पुष्ट होता है। दूसरी विशेषता जो है योग के में है क्रम विनिमेय का प्रगुण जो है, क्रम विनिमेय, योग पर ही जो है दूसरा प्रगुण होता है जो है क्रम विनिमेय, क्रम विनिमेय का प्रगुण, क्रम विनिमेय प्रगुण जो है।
अपने कक्षा में बच्चों को दो संख्याओं को आपस में जोड़ने का अवसर दें, एक बार जोड़ने, उसके बाद उन्हीं संख्याओं के क्रमों को बदल दें। यह है जैसे कि एक उदाहरण में आप देख रहे हैं माइनस पाँच बटे छः, इसका उदाहरण आप यहाँ ले सकते हैं, माइनस पाँच बटे छः प्लस दो बटे सात, इसको अगर आप योग करेंगे तो इसका उत्तर आ जाएगा जो है माइनस तेईस बटे बयालीस, माइनस तेईस बटे बयालीस जो है। यहाँ पर एक क्रम है, शुरू में हम माइनस पाँच बटे छः लिख रहे हैं, बाद में दो बटे सात लिख रहे हैं। इसी क्रम को अगर हम बदल देते हैं, अर्थात दो बटे सात धन माइनस पाँच बटे छः जो है, इसके भी उत्तर को निकालेंगे, देखेंगे आप पाएंगे कि माइनस तेईस बटे बयालीस है। अर्थात दो परिमेय संख्याओं को जब हम क्रम बदल करके जोड़ते हैं और उससे जो उत्तर प्राप्त होता है वह उत्तर हमारा क्या होता है, बराबर होता है। इसमें हम इस निष्कर्ष में निकलते हैं माइनस पाँच बटे छः धन दो बटे सात बराबर दो बटे सात धन ब्रैकेट में माइनस पाँच बटे छः, दोनों का मान बराबर हो रहा है। ऐसे अन्य उदाहरण भी बच्चों को दिखा सकते हैं, जोड़ने का अवसर दे सकते हैं और सब में आप देखेंगे कि योग जो है क्रम को बदलने पर भी संख्याओं का जो योग आ रहा है वो समान आ रहा है। और इन उदाहरणों के माध्यम से एक हम सामान्य नियम बना सकते हैं, यदि P बटे Q तथा R बटे S कोई भी दो परिमेय संख्याएं लें और उनको इस प्रकार से जोड़ें कि P बटे Q plus R बटे S बराबर R बटे S plus P बटे Q, तो दोनों मान बराबर होते हैं। इस, इस निष्कर्ष पर हम पहुंचते हैं कि परिमेय संख्याओं में योग की संक्रिया क्रम विनिमेय प्रगुण को संतुष्ट करती है। अब तीसरा प्रगुण देखते हैं। दो प्रगुण पर हमने बातचीत किया, संवरक प्रगुण और दूसरा क्रम विनिमेय प्रगुण, और तीसरे प्रगुण पर बातचीत करेंगे यह जिसका नाम है साहचर्य प्रगुण। यह है तीसरा है यह साहचर्य प्रगुण। यह है साहचर्य प्रगुण, यह इसको कहते हैं एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। यह है अर्थात एसोसिएशन देखते हैं इसमें। यह है इसमें भी उदाहरण देखते हैं जो है कि तीन परिमेय संख्याएं लेते हैं यह है, और शुरू में है बड़े कोष्टक में लेते हैं तीन बटे चार धन छोटे कोष्टक में माइनस दो बटे तीन, कोष्टक हम बंद कर देते हैं, प्लस छोटे कोष्टक में एक बटे माइनस पाँच।
और इसको जोड़ते हुए इसका हम मान निकालते हैं तो एक निश्चित मान आता है। फिर उसी तीनों परिमेय संख्याओं के कोष्टक लगाने के क्रम को बदल देते हैं कि पहले में छोटा कोष्टक और बाद की जो दो संख्याएं आप देख रहे हैं उनको मझोले कोष्टक से बड़े कोष्टक में बंद कर देते हैं और इनका भी उत्तर निकालते हैं। तो यहाँ पर भी उत्तर हमारा आ रहा है माइनस सात, सात सौ सात बटे सात है। दोनों परिस्थितियों में कोष्टक के लगाने के बाद भी जो उत्तर हमारे आ रहे हैं दोनों बराबर आ रहे हैं, अर्थात दोनों स्थितियों में योगफल से प्राप्त परिणाम संख्याएं समान हैं। इस प्रकार से और भी तीन परिमेय संख्याओं को जोड़ सकते हैं उनके क्रम को बदल करके, और आप देखेंगे कि प्रत्येक उदाहरण में प्रत्येक परिस्थिति में उत्तर सम एक ही आएगा, अर्थात बराबर आएगा। यहाँ निष्कर्ष क्या निकलता है कि P बटे Q, P बटे Q, Q बटे R और S बटे U अगर तीन परिमेय संख्याएं हैं और तीनों को हम जो इस प्रकार से जोड़ते हैं P बटे Q plus Q बटे R bracket कर देते हैं प्लस S बटे U, इसका मान हो जाएगा P बटे Q plus Q बटे R plus S बटे U। यहाँ पर जो कोष्टक का निशान देख रहे हैं, इस निशान को परिवर्तित करने के बाद भी मान हमारा जो है बराबर होता है। यदि किसी घटना में किसी परिमेय संख्याओं के योग में इस तरीके का समीकरण बनता है, बराबर होता है, तो वहाँ पर हम कहते हैं कि वहाँ पर साहचर्य की विशेषता, साहचर्य का गुण या साहचर्य का प्रगुण प्रदर्शित हो रहा है। तो आपने देखा कि परिमेय संख्याओं में योगात्मक संक्रिया के तीन बिंदुओं पर हमने बातचीत किया, संवरक प्रगुण, क्रम विनिमेय प्रगुण और साहचर्य प्रगुण। तीनों प्रगुण जो है हाँ में आ रहे हैं, तीनों प्रगुण जो है उसको परिलक्षित कर रहे हैं जो है। आगे हम जो है दूसरे संक्रिया की बात करेंगे, घटाने की संक्रिया। दूसरी संक्रिया है घटाना, अर्थात व्यवकलन करना जो है। घटाने की संक्रिया में भी, व्यवकलन में भी हम जो है तीनों बिंदुओं को ध्यान में लेते हुए अध्ययन करेंगे, क्या करेंगे, संवरक प्रगुण, क्रम विनिमेय प्रगुण, साहचर्य प्रगुण। आइए देखते हैं कि ऋणात्मक संक्रिया के साथ क्या क्या विशेषताएं निकल के आती हैं, एक एक करके हम अध्ययन करेंगे। है अलग अलग उदाहरण के माध्यम से अगर आप दो परिमेय संख्याओं को घटाते हैं तो निश्चित रूप से उसका उत्तर जो आएगा वह परिमेय संख्या ही आएगा। और उसको हम यह लिख सकते हैं कि P बटे Q इसके विषय में पहला विशेषता हो जाएगी P बटे Q minus are are बटे S, जो बराबर वैल्यू आएगी वह भी परिमेय संख्या आएगी। अर्थात दो परिमेय संख्याओं का व्यवकलन करने पर, दो परिमेय संख्याओं को घटाने पर जो प्राप्त उत्तर आता है वह जो है परिमेय संख्या ही होता है। इससे आशय निकलता है, रिजल्ट निकलता है कि परिमेय संख्याओं में घटाने की संक्रिया संवरक प्रगुण को पालन करती है। यह ऋणात्मक में सं ऋणात्मक में संवरक प्रगुण जो है निश्चित होता, निर्धारित होता है। यह दूसरा प्रगुण है यह क्रम विनिमेय प्रगुण। व्यवकलन के संक्रिया में क्रम विनिमय प्रगुण, इसमें हम इसी तरीके से दो परिमेय संख्या लेंगे। जैसा कि आप उदाहरण में देख रहे हैं कि दो परिमेय संख्याएं हैं तीन बटे सात और आठ बटे सात। तीन बटे सात से आठ बटे सात को घटाते हैं तो उत्तर जो हमारा आ रहा है पाँच बटे माइनस पाँच बटे सात जो है। और इन दो परिमेय संख्याओं के क्रमों को बदल दें अगर जो है, पहले उदाहरण में तीन बटे सात पहले आ रहा, अगर इसको हम बाद में कर दें अर्थात आठ बटे सात कर दें कि आठ बटे सात माइनस तीन बटे सात, तो इसका उत्तर आ रहा पाँच बटे सात। पहले में माइनस पाँच बटे सात आ रहा, दूसरे में पाँच बटे सात आ रहा। क्या सोच सकते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है? निश्चित रूप से परिमेय संख्याओं के स्थान के परिवर्तन के नाते ऐसी दिक्कत आ रही है कि दोनों के उत्तर जो है बराबर नहीं आ रहे हैं। जबकि यही योगात्मक संक्रिया के साथ जब जोड़ रहे थे तो स्थान परिवर्तन का कोई प्रभाव नहीं हो रहा था, मान बराबर हो रहे थे, लेकिन घटाने की संक्रिया में स्थान के परिवर्तन से घटाने के बाद जो मान आ रहे हैं वो अलग-अलग आ रहे हैं। एक में माइनस पाँच बटे सात तथा दूसरे में पाँच बटे सात। इससे इस तरीके से और उदाहरण के साथ हम देख सकते हैं कि क्या घटनाएं हो रही हैं, क्या परिणाम अलग-अलग आते हैं या एक ही आते हैं। तो आप पाएंगे कि प्रत्येक घटना में, प्रत्येक उदाहरण में अंतर अलग हो जाएगा। सामान्यीकरण करते हुए इसको हम लिख सकते हैं, यदि P बटे Q तथा R बटे S कोई भी दो परिमेय संख्याएं हों तो P बटे Q minus R बटे S का मान R बटे S minus P बटे Q के मान के बराबर नहीं होगा। अर्थात परिमेय संख्याओं के घटाने में क्रम विनिमेय प्रगुण का पालन नहीं हो रहा है, जबकि योग में क्रम विनिमेय प्रगुण का पालन हो रहा था, लेकिन घटाने की संक्रिया में क्रम विनिमेय के प्रगुण का पालन नहीं हो रहा है।
आगे तीसरी विशेषता को देखते हैं, यह साहचर्य प्रगुण जो है, घटाने में साहचर्य प्रगुण। साहचर्य प्रगुण को भी उदाहरणों के माध्यम से तीन परिमेय संख्याएं लेंगे और इनके स्थान को बदलने के साथ साथ कोष्ठक के मान को बदलेंगे और देखेंगे क्या उत्तर आता है। तो आप देखेंगे परिमेय संख्याओं को घटाने के लिए पहली दो संख्याओं के अंतर में से तीसरी संख्या को घटाते हैं। शुरू की जो दो संख्याएं होती हैं उनको आपस में घटाते हुए कोष्ठक में रखते हैं और उस मान में से तीसरी संख्या को घटाते हैं, उसका मान देखते हैं। उसके बाद दूसरी स्थिति में पहली परिमेय संख्या को अलग रखते हैं, उसमें से बाद की दो परिमेय संख्याओं को घटाते हुए कोष्ठक में रखते हुए पहली से घटाते हैं। तो आप मान देखेंगे इसका जो है तो दोनों मान में अंतर आएगा। और इन उदाहरण को अन्य उदाहरण के माध्यम से कक्षा में कराएं, दो तीन चार उदाहरणों के माध्यम से देखें कि अलग अलग बच्चों के क्या क्या उत्तर आ रहे हैं। तो आप देखेंगे कि दोनों उत्तर, दोनों मान अलग अलग आएंगे, कभी बराबर नहीं होंगे। और इनको सामान्य नियम के रूप में हम अगर इस प्रकार से देखें, यदि P बटे Q, R बटे S तथा T बटे U कोई भी तीन परिमेय संख्याएं हैं तो उनको इस प्रकार से लिखें कि पहले कोष्टक में P बटे Q minus R बटे S कोष्टक बंद माइनस T बटे U का मान दूसरे रूप में लिखने वाली संख्या P बटे Q minus छोटे कोष्टक में R बटे S minus T बटे U कोष्टक बंद के मान के बराबर नहीं होगा। जब यह मान आपस में बराबर नहीं होंगे तो इसका आशय यह निकलता है कि इस संक्रिया में अर्थात परिमेय संख्या के घटाने की संक्रिया में साहचर्य प्रगुण, जिसमें कोष्टक का मान, कोष्टक का स्थान बदल दे रहे हैं, पालन नहीं हो रहा है। अतः परिमेय संख्याएं घटाने में साहचर्य प्रगुण का पालन नहीं करती हैं। आपने देखा कि अभी हम योग और व्यवकलन की दो संक्रियाओं में तीन प्रगुणों अर्थात संवरक प्रगुण, क्रम विनिमेय प्रगुण और साहचर्य प्रगुण को देखे हैं। तीनों में अलग अलग परिणाम आ रहे हैं। अब हम एक तीसरी जो है घटना है, तीसरी संक्रिया है, जिसको कि गुणा की संक्रिया के नाम से जानते हैं। इस पर इन तीनों प्रगुणों के प्रभाव का अध्ययन करेंगे। यह परिमेय संख्याओं के गुणा की संक्रिया के प्रगुण। पहला प्रगुण है, जैसा कि पिछले दो संक्रियाओं में देखे हैं, संवरक प्रगुण। संवरक प्रगुण हमें ये बताता है कि दो परिमेय संख्याओं के साथ यदि किसी संक्रिया को आरोपित करते हैं, लगाते हैं, तो प्राप्त परिणाम क्या परिमेय संख्या ही आता है। इसको आप अपनी कक्षा में बच्चों के साथ दो परिमेय संख्याओं को दें और उनको कहें कि दोनों परिमेय संख्याओं को आपस में गुणा करें और गुणा करने के बाद जो मान प्राप्त होता है, क्या वह मान परिमेय संख्या ही आता है या नहीं। तो आप देखेंगे कि वह मान परिमेय संख्या ही आएगा। ऐसे एक, दो, तीन, चार उदाहरण बच्चों के सामने रख सकते हैं, दे सकते हैं और उसका अनुभव करा सकते हैं। जैसे एक बटे दो गुणे दो बटे तीन बराबर एक बटे तीन, दो दो से कट गया। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि एक बटे दो परिमेय संख्या है, दो बटे तीन भी परिमेय संख्या है और दोनों के बीच में जो संक्रिया है वह संख्या गुणात्मक है और इन गुणात्मक संक्रिया के ऑपरेशन के बाद, लगाने के बाद प्राप्त परिणाम जो हमें आ रहा है एक बटे तीन, वह भी अपने आप में परिमेय संख्या है। तो इसको सामान्यीकरण करते हुए हम लिख सकते हैं कि यदि P बटे Q तथा R बटे S कोई दो परिमेय संख्याएं हैं तो उनका गुणनफल P बटे Q गुणे R बटे S भी परिमेय संख्या होगा। इस निष्कर्ष से हम यह परिणाम निकाल सकते हैं कि परिमेय संख्याओं में गुणा की संक्रिया संवरक प्रगुण का पालन करती है। क्यों? क्योंकि दो परिमेय संख्याओं पर गुणा की संक्रिया को लगाने के बाद प्राप्त परिणाम भी परिमेय संख्या आती है, अर्थात संवरक का प्रगुण अपनी विशेषता व संख्या अपने साथ लेके आती है, लागू होता है और हम इस निष्कर्ष पर पहुंचेंगे कि परिमेय संख्याओं में गुणा की संक्रिया संवरक प्रगुण का पालन करती है। इन बातों को दूसरे उदाहरणों से भी दे सकते हैं और संख्याओं को गुणा करा सकते हैं, जिससे बच्चे के मन मस्तिष्क में हमेशा बैठ जाए कि जब कभी भी दो परिमेय संख्याओं का आपस में गुणा करेंगे तो प्राप्त परिणाम परिमेय संख्या ही आएगा। आइए अब दूसरी प्रगुण की बात करते हैं। दूसरा प्रगुण है क्रम विनिमय प्रगुण। यह है क्रम विनिमय के विषय में जानने हैं पिछले उदाहरणों में, पिछले संक्रियाओं में कि क्रम को हम बदल देते हैं। यह है और क्रम विनिमय किसके साथ करना है? गुणा की संक्रिया के साथ। कि अगर दो परिमेय संख्याओं को गुणा करते हैं, जैसे इसी को लेते हैं एक बटे दो गुणे दो बटे तीन, इसका मान हमारा आ रहा है एक बटे तीन। अब इस दो परिमेय संख्याओं के अगर क्रम को हम बदल दें तो देखते हैं क्या होता है, दो बटे तीन गुणे एक बटे दो बराबर एक बटे तीन। दोनों परिणाम देख रहे हैं कि एक बटे तीन के बराबर आ रहा है, अर्थात जब दो परिमेय संख्याओं के स्थान को परिवर्तित करके आपस में गुणा करते हैं तो प्राप्त परिणाम वही आता है दोनों के। अर्थात इसको अगर हम सामान्यीकरण में लिखें कि यदि P बटे Q तथा R बटे S कोई दो परिमेय संख्याएं हैं तो P बटे Q गुणे R बटे S का मान R बटे S गुणे P बटे Q के मान के बराबर होगा। निष्कर्ष के तौर पर हम कह सकते हैं कि परिमेय संख्याओं में गुणा की संक्रिया क्रम विनिमय प्रगुण का पालन करती है। अब इसके बाद तीसरी संक्रिया है जो है गुणा पर जो है तीसरा प्रगुण, जिसका नाम है साहचर्य प्रगुण। जो है गुणा संक्रिया पर साहचर्य प्रगुण जो है। इनको भी आप अलग अलग उदाहरण लें अलग अलग घटनाओं के साथ बातचीत करें और बच्चों से अभ्यास कराएं, बल्कि कराना ही चाहिए जो है। अलग अलग उदाहरण दे करके कोष्टक के स्थान को परिवर्तित करते हुए बच्चों से प्राप्त परिणाम करें और उन्हें ही अवसर दें कि इनके मानों में कोई समानता आ रही है या असमानता आ रही है। तो आप पाएंगे, देखेंगे कि दोनों तीन परिमेय संख्याओं को कोष्टक के मान को परिवर्तन करने के बाद प्राप्त गुणनफल बराबर होगा यह। और इनको हम सामान्यीकरण के साथ साथ ये लिख सकते हैं कि यदि P बटे Q, R बटे S तथा T बटे U कोई भी तीन परिमेय संख्याएं हैं तो कोष्टक में P बटे Q गुणे R बटे S कोष्टक बंद गुणे T बटे U का मान P बटे Q गुणे कोष्टक में R बटे S गुणे T बटे U कोष्टक बंद के मान के बराबर होगा। अर्थात परिमेय संख्याओं में गुणा की संक्रिया साहचर्य प्रगुण का पालन करती हैं। परिमेय संख्याओं के गुण के इस प्रगुण के फलस्वरूप हम तीन या अधिक परिमेय संख्याओं को भी बिना किसी कोष्टक के प्रयोग किए गुणा कर सकते हैं। आपने देखा कि गुणा में, गुणा की संक्रिया में तीनों प्रगुण जो है, संवरक प्रगुण, क्रम विनिमय प्रगुण और साहचर्य प्रगुण पालन करते हैं, लागू होते हैं। अब एक और प्रक्रिया बची हुई है जिसका नाम है भाग की प्रक्रिया जो है, उस पर हम बातचीत करेंगे आपके साथ जो है। उसके पूर्व एक और जानकारी है कि परिमेय संख्याओं के योग पर गुणा का वितरण प्रगुण जो है। एक विशेषता इसमें और पाई जाती है कि परिमेय संख्याओं के योग पर गुणा का वितरण प्रगुण कैसा होता है। इसके लिए एक परिमेय संख्या का दो परिमेय संख्याओं के योगफल में गुणा करने से प्राप्त गुणनफल इस परिमेय संख्या का दोनों परिमेय संख्याओं में अलग अलग गुणा करने पर प्राप्त गुणनफल के योग के बराबर होता है। इस बात को उदाहरण के माध्यम से आप देख सकते हैं और सामान्यीकरण के रूप में कह सकते हैं कि यदि P बटे Q, R बटे S तथा T बटे U तीन परिमेय संख्याएं हैं तो P बटे Q गुणे कोष्टक में R बटे S धन T बटे U कोष्टक बंद बराबर P बटे Q गुणे R बटे S धन P बटे Q गुणे T बटे U। अर्थात परिमेय संख्याओं के योगफल पर गुणन का वितरण प्रगुण लागू होता है। इस नियम के जान जाने से हम परिमेय संख्याओं के गुणन के साथ साथ योग की प्रक्रिया को भी लागू कर सकते हैं। अब आगे चौथी संक्रिया जो बची हुई उस पर बात करते हैं। यह परिमेय संख्याओं के भाग की संक्रिया के प्रगुण हैं। निश्चित रूप में इस संक्रिया में भी तीन प्रगुण हैं। पहले प्रगुण का नाम है संवर्ग प्रगुण यह है, और इसको अगर हम देखेंगे तो आप ये पाएंगे कि यदि हम शून्य को शामिल नहीं करें तो दूसरी सभी परिमेय संख्याओं का समूह भाग के अंतर्गत संवरक प्रगुण का पालन करता है। जो है दूसरा प्रगुण है जो है क्रम विनिमेय प्रगुण जो है, इसमें भी विभिन्न उदाहरण से आप देख सकते हैं कि क्रम विनिमेय करने पर भाग की संक्रिया में मान बराबर नहीं होते हैं जो है। और इसको सामान्यीकरण के रूप से अगर देखें कि P बटे Q, R बटे S दो परिमेय संख्याएं हैं और इनको इस प्रकार से लिखें कि P बटे Q बटे R बटे S का मान और दूसरा मान निकालें R बटे S, अर्थात क्रम को परिवर्तित कर दें बटे P बटे Q, तो दोनों के मान बराबर नहीं होंगे। अर्थात परिमेय संख्याओं में भाग की संक्रिया क्रम विनिमेय प्रगुण का पालन नहीं करती है यह। और तीसरा प्रगुण है इसमें यह है साहचर्य प्रगुण जो है। साहचर्य की बात को भी भाग के संक्रिया में लागू करके देख सकते हैं, उदाहरण के माध्यम से देख सकते हैं। इसमें भी आप पाएंगे कि इसमें साहचर्यता जो है भाग की संक्रिया में नहीं लागू होता है और इसको P बटे Q के भी रूप में देख सकते हैं। और इससे हम इस निष्कर्ष पर पहुंचते हैं कि परिमेय संख्याएं भाग में साहचर्य प्रगुण का पालन नहीं कर सकती हैं। आपने देखा कि हमने परिमेय संख्याओं के चार संक्रियाओं योग, घटाना, गुणा और भाग पर चार तीन प्रगुणों पर बातचीत किया, संवरक प्रगुण, क्रम विनिमेय प्रगुण और साहचर्य प्रगुण। इन चारों संक्रियाओं के तीन प्रगुणों को एक संक्षिप्त चार्ट के माध्यम से मैं आपके सामने दिखाना चाहूँगा। और आप देख रहे होंगे कि बाईं तरफ जो है तीन प्रगुण हैं, संवरक प्रगुण, क्रम विनिमेय प्रगुण और साहचर्य प्रगुण, और दाहिनी तरफ चार संक्रियाएं हैं, योग की संक्रिया, व्यवकलन की संक्रिया, गुणा की संख्या और भाग की संक्रिया। इसका अवलोकन करने पर सीधे सीधे दिखाई दे रहा है कि योग की संक्रिया के लिए तीनों प्रगुण अर्थात संवरक, क्रम विनिमेय और साहचर्य का पालन हो रहा है, जिसे हाँ के रूप में लिखा गया है। और दूसरी संक्रिया है व्यवकलन जो है, व्यवकलन में संवरक गुण का पालन तो हो रहा है, लेकिन शेष दो प्रगुण जैसे क्रम विनिमेय प्रगुण, साहचर्य प्रगुण, इसका पालन नहीं हो रहा है। और तीसरी संक्रिया गुणा की संक्रिया है। गुणा की संक्रिया में तीनों प्रगुण जो है संवरक, क्रम विनिमेय और साहचर्य लागू हो रहे हैं, जिनको हाँ से दिखाया गया है। और अंतिम तथा चौथी संक्रिया है भाग की संक्रिया। तो भाग की संक्रिया में लिख रहे देख रहे हैं कि शून्य को छोड़कर बाकी संख्याओं के साथ संवरक प्रगुण तो लागू होता है, बाकी दो प्रगुण क्रम विनिमेय और साहचर्य प्रगुण लागू नहीं होता है। आपने अभी तक परिमेय संख्याओं पर संक्रियाओं पे लागू होने वाले तीनों प्रगुणों को अलग से विस्तार से पढ़ा और एक संक्षिप्त चार्ट के रूप में भी जाना जो है, सारी जानकारी इस पर हुई। इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आगे के लेक्चर्स में हम लोग दोबारा अन्य प्रकरण पर बात करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।